Jai Hind, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY पे। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला आप सभी के लिए जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं प्रेजेंट टाइम में ssc gd, RPF constable या ARMY की तैयारी कर रहे हैं, और विशेष करके ये वीडियो जो बच्चे ssc gd की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए। दोस्तों बहुत सारे बच्चे मेरे से बोलते हैं कि सर हमारे नंबर ज़्यादा नहीं आ पाते exam में, या क्यों हमारे नंबर ज़्यादा नहीं आ पाते, तैयारी कैसे करें, क्योंकि मेहनत अलग चीज़ है, ठीक है। मेहनत सभी करता है, मेहनत गद्दा भी करता है, ठीक है। गद्दे और घोड़े में फर्क क्यों है? गद्दे की तरह मेहनत नहीं करना दोस्तों, मेहनत तो गद्दा भी करता है, तो मेहनत गद्दे की तरह नहीं करनी, घोड़े की तरह करनी। समय आने पे, वक्त आने पे उसी हिसाब से घोड़े की तरह दौड़ना है। तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आपको किस सब्जेक्ट को पढ़े, किसको कम पढ़े, किस प्रकार से तैयारी करें, तैयारी करने की आपकी टैक्टिस क्या होनी चाहिए। जो बातें मैं बता रहा हूँ इस वीडियो में, अगर आपने अपना ली तो गारंटी हमारी इस, इस बार ssc gd 2021 में आपका सिलेक्शन पक्का होगा, उसमें कोई संदेह नहीं होगा, ठीक है। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि घोड़ों की दौड़ में घोड़ा बन के ही दौड़ना पड़ता है, गधा बन के घोड़ों की दौड़ में नहीं दौड़ा जा सकता, इस बात को भूले नहीं, ठीक है। इसीलिए सबसे पहले मैं बता रहा हूं आपको कि ssc gd की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, सबसे ज्यादा फोकस आपको कहां करना, किस प्रकार से फोकस करना, किस प्रकार से तैयारी करना, अभी जो समय चल रहा है उसको किस प्रकार से यूटिलाइज करना है। दोस्तों तैयारी सिर्फ तैयारी कर लेने से कुछ नहीं होता, तैयारी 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 तैयारी। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो दस, पिछले दस साल से, दस साल से क्या कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं। और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो मात्र एक साल या छह महीना, यहां तक कि तीन महीने में, तीन महीना में भी तैयारी करके क्या हो जाते हैं, ये सिलेक्शन पा जाते हैं। क्या पा जाते हैं, सिलेक्शन। और जो ये तैयारी करते हैं ये करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, फिर दस साल तैयारी करके फिर यहाँ पर आते हैं, फिर प्राइवेट जॉब ढूंढते हैं, ठीक है। तो आप सोच लीजिए कि आपको करना क्या है। अगर आप तैयारी कर रहे हो तो किस प्रकार से तैयारी करना है, ये सबसे महत्वपूर्ण जरूरी है दोस्तों, ठीक है। सिर्फ तैयारी करने से अगर मैं पढ़ रहा हूं कि पढ़ रहा हूं तो क्या पढ़ रहा हूं वो चीज बहुत जरूरी है। सबसे ज्यादा जो जरूरी है वो क्या है कि मैं क्या पढ़ रहा हूं और कैसे पढ़ रहा हूं और कैसे मुझे पढ़ना चाहिए, ठीक है दोस्तों, ये जानना बहुत जरूरी है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप ssc gd की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो आप सभी को पता है कि ssc gd में, gd में जो पार्ट होते हैं वो चार पार्ट होते हैं। कितने पार्ट होते हैं? चार पार्ट होते हैं। चार पार्ट में कितने क्वेश्चन होते हैं? हंड्रेड क्वेश्चन होता है। समय अब नब्बे मिनट कर दिया गया है। कितना समय कर दिया गया लाड लो? नब्बे मिनट कर दिया गया है, ठीक है। तो लाड लो, जब नब्बे मिनट में आपको हंड्रेड क्वेश्चन अटेंड करने हैं, इन हंड्रेड क्वेश्चन में से पचास जो क्वेश्चन है वो है हिंदी, और जीके के। जीके के क्वेश्चनों में और हिंदी के क्वेश्चनों में अगर आपको आता है तो समय लगेगा नहीं, आपको नहीं आता तो भी आपका समय वेस्ट होगा नहीं। तो इन क्वेश्चनों को आप आसानी से 40 मिनट के अंदर अंदर अटेंड कर सकते हो इन 50 क्वेश्चन को, ठीक है। उसके बाद में भी आपको 50 मिनट बच जाती है। किसके लिए? 50 मिनट का आपका समय बच जाता है मैथ्स और रीजनिंग के लिए। ये जो पार्ट है कौन सा, मैथ और रीजनिंग वाला जो पार्ट लाड लो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब इस पार्ट के लिए आपको एक चीज ध्यान में रखनी है कि आपको मैथ और रीजनिंग के लिए जब आप exam देने जाओ तो आपके पास में 50 मिनट से ज्यादा समय होना चाहिए। मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन में एक मिनट का समय आपको होना चाहिए कम से कम एक क्वेश्चन के लिए। इसीलिए आपको पहले क्या करना है, 40 मिनट में जीके और हिंदी कर लेना है, ठीक है। जब आप तैयारी कर रहे होते हो अभी अभी इसी प्रकार से आपको तैयारी करनी है कि इनको सड़क से जल्दी जल्दी जो चीज मुझे आती है वो उस हिसाब से कर लूं, जो नहीं आती उसको उस हिसाब से कर लूं। जो मैथ और रीजनिंग है, मैथ और जो रीजनिंग है, इसको क्या करना लाड दो, इसको इस प्रकार से तैयार करना है। तो सबसे ज्यादा जो ssc gd वाले जो फोकस करते हैं वो इसी पे करते हैं, और आपको टारगेट बनाना है कि इन 50 में से मेरे 45 से ज्यादा नंबर आए। कितने आए? 45 से ज्यादा नंबर आपको लाना है। किसी भी कंडीशन में आपके 45 से ज्यादा नंबर आने चाहिए, तभी आप ssc gd के exam में आप अगर चाहते हो सिलेक्शन हो तो यही एक कंडीशन है जिसमें आपका सिलेक्शन हो सकता है। दूसरी, मैं आपको इस पे फोकस करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों, बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं जीके हिंदी को पढ़ते रहते हैं, जीके हिंदी को पढ़ते रहते हैं। जीके में क्या है, करंट जीके हमेशा चेंज होता है, ठीक है। कभी हिंदी में और भी चेंजेस कम होते हैं तो हिंदी तो भी चेंज नहीं होते, फिक्स होती है, लेकिन जीके में क्या है, निरंतर चेंजिंग होती रहते हैं। और हिंदी ज़्यादा किसी ने नहीं पढ़नी क्योंकि टेंथ पास की है तो इजीली हिंदी आती है, मुहावरे मुहावरे इजी आते हैं, वो आप आसानी से एक दो बार पढ़ोगे तो आपके समझ में भी आ जाएगा, इतनी आप में बुद्धि है। क्योंकि हिंदी बच्चा जो हिंदी मीडियम वाले होते हैं वो बचपन से पढ़ते हैं, इंग्लिश मीडियम वाले भी हिंदी पढ़ते हैं बचपन से, तो वो चीज़ को प्रॉब्लम नहीं आती। जो जीके में क्या करते हैं ज़्यादातर बच्चे क्या होते हैं, जीके पर पूरा फोकस करते हैं, और जीके क्या हर रोज चेंज होती है, जीके उसका क्या है, ये तो हर रोज चेंज होती है। तो इस पे फोकस करने के बजाय आपको ज्यादा फोकस, यानी आप अपना जो समय खर्च कर रहे हैं उसमें से साठ प्रतिशत समय या साठ प्रतिशत से भी अधिक समय किस पे फोकस करना है, मैथ्स और रीजनिंग पर फोकस करना है। क्यों दोस्तों इन पे फोकस क्यों करना है, उसके पीछे रीजन क्या है वो मैं आपको बताऊं। उसके पीछे रीजन ये है कि मैथ और रीजनिंग के पचास क्वेश्चन आते हैं, आप में अगर दम है तो आप पचास के पचास भी ला सकते हैं, ठीक है, पचास के पचास ला सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें क्या है कि दो प्लस दो चार ही होते हैं, ये कभी चेंज नहीं होगा। दो इंटू दो चार ही होते हैं, ये कभी चेंज नहीं होगा। इसलिए अगर आप मैथ रीजनिंग में एक बार दिल लगा के आप ट्राई करने लग गए तो ये आपके समझ में आने लग जाएगी धीरे धीरे।
ठीक है, शुरुआत में मुश्किल हो सकती है कुछ दिन कुछ समय आप, लेकिन अगर निरंतरता रखोगे, जब बच्चा मोटरसाइकिल चलाने सीखता है, जब कोई भी, तो एक दो बार गिर भी जाता है, लेकिन अंत में सीख जाता है। अंततः क्या होता है, सीख जाता है। तो ऐसा तो कोई है ही नहीं आज तक जब वो चिट्टी अपना दस गुना वजन लेके दीवार पर चढ़ सकती है बार बार फिसलने के बाद में, तो आप भी ट्राई करोगे तो हंड्रेड परसेंट सीख जाओगे, हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी देता हूँ। हाँ मुश्किलें होगी आपको एक महीना दो महीना, लेकिन सीख जाओगे। तो इसीलिए फोकस किस पे करना है, मैथ रीजनिंग पे। ये नहीं कि मुझे नहीं आती, नहीं आती इसीलिए सीखना है इसको, क्योंकि इसमें जो चीजें हैं वो फिक्स है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर कभी चेंज नहीं होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर वही रहेगा, A square plus B square plus A B, ठीक है, वो चेंज नहीं होते इसमें। टू ए बी ए बी वो जो चीज है वो स्थायी रहेगी, चेंज नहीं होती। इसलिए क्या करना है, इस पे फोकस ज्यादा करना है। जो इस पे फोकस करेगा टेंथ लेवल के एग्जामों में वो बाजी मार लेगा, चाहे RPF CONSTABLE हो, चाहे ssc gd हो और चाहे ARMY हो। इसलिए सबसे ज्यादा फोकस किस पे करना है, इन पे करना। अब मैं बात करूं जीके की, तो जीके के लिए आपको क्या करना है, देश में जो बड़ी बड़ी घटना होती है, जैसे अभी तो आप सभी को पता है कोरोना चल रहा है, तो कोरोना में कौन सी वैक्सीन कहाँ से उत्पादन हो रहा है, कौन से देश से उत्पादन हो रहा है, देश की जो आर्थिक स्थिति उसके बारे में ये क्वेश्चन काफी आते हैं कि ये जांचा जाता है जीके में कि इसमें कितना नॉलेज है, जनरल नॉलेज इसमें कितना आकर। तो इसलिए क्या करना है, जीके जो करंट जीके पढ़ो, फालतू की चीजें ना पढ़े, पूरा का पूरा बखाड़ा ना पढ़े, उसकी बजाय क्या पढ़ना है जीके में, जीके में आपको सिर्फ फोकस करना है, एक तो करंट जीके में, ठीक है, हिस्ट्री जो आधुनिक, आधुनिक हिस्ट्री है वो ज्यादा आती है, प्राचीन हिस्ट्री धीरे धीरे कम हो गई है, तो उस पर भी फोकस करना है। करंट जीके आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते हो या न्यूज जब देखते हो तो उस समय को काम में लेना, जब आप न्यूज देखते हो तो उसमें जो खास बात होती है उसको फोकस करना है और उसको लिख लेना नोटबुक में, इस प्रकार से नोट बनाने जीके के, तो वो धीरे धीरे आपकी आदत बन जाएगी। करंट जीके ऐसे तैयार हो जाएगी, बाकी जीके आप धीरे धीरे इंटरेस्ट आपका बन जाएगा, लेकिन ज्यादा फोकस उसमें करना है। उसके बाद में अगर आप हिंदी की बात करें, हिंदी या इंग्लिश, जो इंग्लिश बच्चा दे रहा है, अगर हिंदी और इंग्लिश की बात करें दोस्तों, तो हिंदी में क्या होता है कि मान लो 25 क्वेश्चन आते हैं ना, इसमें से 15 क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं, 15 से 20 क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं जो अगर एट्थ क्लास के बच्चों को दे दोगे ना तो वो भी कर देगा राइट। तो अब तैयारी कितनों की करनी है, दस से पांच से दस क्वेश्चनों की आपको तैयारी करनी है। जैसे संधि हो गई, संधि विच्छेद हो गया, समास हो गया, उपसर्ग प्रत्यय, ये क्या लगते हैं, उनको तैयार करना, तो वो आप आसानी से दो चार दस क्लास से बीस क्लास से लेके सीख सकते हो। तो ज्यादा क्या सीखना है, मैं तो रीजनिंग सीखना है, और मैं तो रीजनिंग जैसे मैं भी क्लास ले रहा हूँ पर पर डे, आपकी वो क्लास निरंतर चलती रहेगी, तो मेरे साथ भी आप तैयारी कर सकते हो। और कैसे भी करके आपको निरंतर प्रयास करना है कि आप क्या सीख लो, मैं तो रीजनिंग। सबसे पहले exam होगा, उसमें जीत उसी की होगी जिसकी मैथ और रीजनिंग अच्छी होगी। जब exam होगा ना जब exam होगा तब जीत उसी की होगी जिसकी मैथ और रीजनिंग होगी। अब बोलोगे सर जी मैथ और रीजनिंग की तैयारी तो है लेकिन हमको आती नहीं मैथ और रीजनिंग, हमारे तो मल्टीप्लाई नहीं होते। तो बेटा सबसे पहले आप मिलाना शुरू तो करिए, पढ़ना शुरू तो करिए। आप सिर्फ मात्र तीस दिन, कितने दिन? तीस दिन मेरे साथ मिलकर या अपने से खुद से किसी बुक से मात्र तीस दिन तक आपको ये फोकस करना है कि मुझे मैथ सीखनी है, चाहे बुक से कर लो, चाहे ऑनलाइन जैसे मेरे साथ पढ़ रहे हो तो उससे कर लो, लेकिन आपको दिन में कम से कम चार घंटा, कितना? चार घंटे आपको एक दिन में क्या करना है, ट्राई करना है मैथ के क्वेश्चनों को, मल्टीप्लाई करना है, भाग जोड़ गुणा भागी जो जो आपको आते हैं वो करते रहना। उससे आपकी धीरे धीरे क्या होगी, स्पीड बनेगी और धीरे धीरे आपका दिल लगने लग जाएगा मैथ में। सबसे पहले आपको क्या करना है, हर एक प्रश्नावली के फर्स्ट में जो इजी इजी क्वेश्चन होते हैं, जो इजी इजी ट्रिक होती है, जो इजी इजी फॉर्मूले होते हैं वो सीखने हैं, हार्ड की तरफ नहीं जाना है, ठीक है। पहले क्या सीखना है, इजी सीखना है, और फिर किधर जाना है, फिर धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप कहाँ जाना है, हार्ड की तरफ जाना है, ठीक है। तो इसीलिए सबसे पहले इजी पे फोकस करें, इजी क्वेश्चन से धीरे धीरे इजी सीख जाओगे, फिर हार्ड की तरफ चलेंगे। रीजनिंग में क्या है, रीजनिंग की आपको सिर्फ प्रैक्टिस चाहिए। टॉपिक तो जैसे मैं क्लियर करा ही रहा हूं आपके, और आप बुक से भी क्लियर, बुक से आप नहीं कर पाओगे, जिनको नहीं आती उनको सीखना ही पड़ेगा। तो टॉपिक वाइज जैसे मैं रीजनिंग करा रहा हूँ, लेकिन आपको क्या करना है, फिर उसकी प्रैक्टिस करना है। रीजनिंग में आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छे से सीखो सीखोगे दोस्तों। तो इसलिए विशेष करके ध्यान दें, आप चाहे टेंथ क्लास पास के जितने भी exam की तैयारी कर रहे हैं उनमें जो मेन पार्ट होता है होता है मैथ और रीजनिंग। इसकी अच्छे से तैयारी करें। अगर आप इसकी अच्छे से तैयारी करते हो तो आपका नंबर हंड्रेड परसेंट आएगा, लेकिन आप अगर इसकी तैयारी में ढीले पड़े तो काम चलेगा नहीं दोस्तों। आप सोच रहे हो कि मैं जीके के बदौलत नंबर ले लूँ, तो ऐसा आज तक हुआ नहीं है, ना होगा, क्योंकि जीके में पच्चीस में से पच्चीस नंबर ला पाना बहुत ही मुश्किल यानी नामुमकिन जैसा है। लेकिन मैथ और रीजनिंग में पचास में से पचास लाना बहुत ही ईजी है। एक चीज़ और कॉम्प्लीमेंट्री मिल जाती है कि अगर आप मैथ पढ़ रहे हो, अगर आप मैथ सीख रहे हो तो रीजनिंग आपकी वैसे ही अच्छी हो जाएगी, ठीक है। मैथ के साथ में रीजनिंग फ्री, यानी एक के साथ में एक फ्री। तो वो काम करो ना जिसमें आपको फ्री का प्रॉफिट मिल रहा है। समझे बात को? अगर अच्छी लगी तो लाइक करिए और ना भी करिए, लेकिन जो बातें मैंने बताई है उसको ध्यान में रखिए, उसको ध्यान में रख के तैयारी करिए दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।